हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सभी उमीद करते हैं सारे वारियर्स स्वस्त होंगे मस्त होंगे तो वारियर्स सबसे पहले आप सभी को जै हिंद जै वारत जै एक्जामपल और सभी को हैप्पी हो लिए तो बच्चा जैसा कि आप सभी को पता है आज होली है कोई बात नहीं होली है तो होली भी खेलेंगे होली की पूझा भी होगी गुजिया भी खाएंगे सारे काम करेंगे रंग भी लगाएंगे लेकिन बच्चा जी हम थोड़ी सी पढ़ाई भी करेंगे तो जैसा कि आठ से द आठ से 10 दिन बाद आपका पेपर आने वाला है तो अब धूमा धार करेंगे प्रक्टिस कोशन की प्रक्टिस जैसा कि ओल्ड पेपर में कोशन आए हैं उसी प्रकार के सवालों की प्रक्टिस करेंगे और बच्छा द्यान एक ना इतने भी Coachun आपको पहले क्लास में कराए गए तेचे उल्ड्ड में करा जा रहे हैं मतलर Practice के दौरं आपको आपको कराए जा रहे हैं ऐसे हीazy Coachun आपको पेपर में देखने को मिलेंगे 車द टो कल भी मैंने आप को एक और बच्चा सभी बच्चों को राम राम रादे रादे सभी को अधाब सभी को सलाम और बच्चा क्लास के लाश्ट में आपको बताना है कमेंट करके कि आपने कितना स्कूर किया ऑफ लाइन जब क्लास बंद हो जाएगी उसके बाद ऑफ लाइन कमेंट करके आपको बताना है कि आपने कितना score किया ठीक है बचा तो start करते हैं question number one question number one क्या कह रहा है आपको मुझसे पहले solve करना है यह ध्यान लखना question दिया गया है four number have been given इनमें से आपको different बताना है अलग जो अलग है क्या बताना है जो अलग है तो आपको बताना है यहाँ पे अलग कौन है सभी को happy holy बच्चा सभी को happy holy मैंने कहा आप बात चीत ना करें question पर focus करें जल्दी जल्दी छोटी सी class करेंगे ज़्यादा लंबी class नहीं करेंगे आज holy यह ज़्यादा लंबी class नहीं लेकिन हाँ कम समय में ज़्यादा सीखेंगे तो बच्चा जल्दी जल्दी आंसर दो class को निप्टा देते हैं और आपकी practice करा देंगे holy वाले दिन भी और class के last में जब class खतम हो जाएगी then आप offline comment करके बताना कि आपने कितना score किया अभी बच्च जल्दी जल्दी पढ़ते चलो ठीक है okay हाँ जी विवेक बाबू सारे बच्चे सारे बच्चे अभी मैंने क्या कहा सिर्फ पढ़ो ठीक है सिर्फ पढ़ते हैं जल्दी से तो बच्चा इसमें कहा कि आपका बचाना है अलग कौन सा है अलग तो दिया अगर आपका उओ इनमें different कौन सा है तो इन में different है 195 क्यों क्योंकि ये जो तीनो number है 197 193 191 ये प्राइम नंबर है कैसे नंबर है प्राइम नंबर तो बच्चा ये तीनो 197 193 और 191 ये बच्चा प्राइम नंबर है और ये प्राइम नंबर जो ये सोचिंगे सर हमारा ये चैप्टर अच्छे से रैडी नहीं है, कोई आप बता दो कहां से रैडी करें, तो बच्चा अगर मैं आप रीजनिंग की बात करें, तो रीजनिंग मैं आपको बता देता हूं, डिटेल में आपको explanation मिल जाएगा, आप पढ़ सकते हो, लेकिन अब हम class में क्या करेंगे, old paper की बात, अगला question, जल्दी से, अगला question कह रहा है, arrange the following word in order, dictionary के according, सीधे, in short, सीधी, सीधी बात, no बकवास, सीधी बात, no बकवास, सीधी बात, कि dictionary के according arrange करना है, तो यह dictionary में सबसे पहले कौन सा number आता है, dictionary में सबसे पहले सबसे छोटा number आता है, छोटा letter, सबसे छोटा letter, तो तो दो यह तो same है, de, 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 same है, अब M की rank होती है 13, इसकी भी 13 ठीक है इसकी भी कित्य होती है बच्चा 13 इसकी कित्य होती है एक इसकी 13 और इसकी 5 तो सबसे पहले तो 3 आएगा सबसे पहले क्या आएगा 3 और 3 के बाद वहिया क्या आएगा 5 तो 3 5 किसमें दिया है 3 5 क्योंकि सबसे छोटा कौन है 3 तो आपका यही आंसर होगा बाकी चेक करने की जरूरती नहीं है अब कैसे पता चलेगा सब से चोटा लेटर की रैंक से तो वन जो है सबसे छोटी रैंक है तो यह मतलब सबसे पहले आएगा थार इसमें 5 एसमें 4 एसमें फाइफ है थ्री यह और थी के बाद बच्चा क्या आना है फाइफ तो एकदम सही है थ्री फाइफ टू वन फो दी इस दा राइट अंसर किलियर है सभी बच्चों को किलियर है कि अरेंज फॉलंइंग बर्ड़ इन्द ऑर्डर कुछ बच्चे कह रहे है फाइफ थी डी डी ओहो बच्चा एक गडवर हो गई ध्यान से देखना हाँ आप सही अप और रहे हो बात सुलोग ठोड़ी सी गडवर हो गई क्या गडवर हूई यहां पर डीय है हमने ध्यान दिया। ये d-e है ये भी d-e है ये भी d-e बे sus I can help a year И हमने लिए ध्यान नहीं दिया थे उसको e समझ लिया तो इसकी रहेंग देखो किती है पांच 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 लेकिन इसकी क्या है एक यानि सबसे पहले आएगा पाँच सबसे पहले पाँच तो इसमें तो चार आ रहा है यह आंसर नहीं होगा इसमें तीन आ रहा है यह आंसर नहीं होगा तो आंसर होगा या तो यह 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 क्योंकि इन दोनों में पाँच और पाँच आ रहा है तो बचा जी सबसे पहले तो आया फाइफ ब इसके बाद क्या आएगा अब देखो पांच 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 ये कितने में चार वर्ड के अंदर है तो अब पांच की बाद अगला देखें तो क्या आ रहा है बच्छा तेरा यहां भी तेरा यह आ रहा है एक यह आ रहा है तेरा और यह आ रहा है यह तो होई गया यह त तीन है अब अगला तेरा तेरा वाले तीन है ठीक है क्योंकि ये तो अब हो चुका है ये भी हो चुका है सैट ये सबसे पहले आएगा ये सेकंड नंबर पर आएगा अब बचते हैं ये तीन हो तो यहां पर क्या बच्छा पांच यहां पर है एक पांच एक और ये है पंद्र ठीक है बच्चा A option is the right answer अगला सवाल चलो अब भईया इसको कहते हैं embedded figure इसको क्या कहते हैं बच्चा जी embedded figure MBD figure का मतलब आपको पताए आपको ये बताना है कि ये जो आकरिती है ये किसके अंदर छिपी हुई है ये वाली जो आकरिती है ये किसके अंदर छिपी हुई है और आपको एक चीज और लिखके दिया है rotation is not allowed मतलब ये चित्र ऐसा ही दिखाई देना चाहिए rotate नहीं करना कभी कभी देखो कुछ चित्रों में क्या होता है हम इसको rotate करके देख लेते हैं ठीक है कि ऐसे ना होके ऐसे दिखाई दे जाए लेकिन इस question में साफ साफ लिखाए मेरे दोस्त वारियर साफ साफ लिखा है rotation is not allowed यानि इस question में इस चित्र को आप घुमा नहीं सकते ऐसे हू बहू दिखाई देना चाहिए तो बच्चा ये हू बहू किस में दिखाई दे रहा है जल्दी से जवाब देंगे सभी बच्चे हाजी सभी बच्चे जल्दी से जवाब दें किस में दिखाई दे रहा है कोई है उमिद्वार जो बताएगा किस में दिखाई दे रहा है ये वाला ये आपका दिखाई दे रहा है हू बहू ना हू बहू copy paste बच्चा C option में दिखाई दे रहा है देखो यह रहा यहां पे यहां पे देखो दिखाई दे रहा है यह रहा तो बज़ा हू बहू एकदम copy paste यह रहा दिखाई देगा है सभी को I think सभी को दिखाई दे गया होगा यह रहा यहां पे ऐसे करके तो यह जो figure है यहां पे छिपी हुई है यानि C option is the right answer अगला question portion है अगला question है बच्चा यह कथन निशकर से इसको कहते हैं ऐसा question कभी कवा paper में आता है इसलिए मैंने आपको A question करा दिया देखो यहां पे गथन को ध्यान से पढ़ो यहां पे गथन जल्दबाजी मत करना कोई बच्चा जल्द बाजी एक आदमी की जो प्राथमिक्ता है एक इनसान की एक परसन यानि इनसान की जो प्राथमिक्ता है वो केवल वो केवल स्टेटस और पैसों के ओपर डिपेंड नहीं करती तो इन्होंने कहा एक आदमी है कोई आदमी तो इन्होंने कहा जो आदमी की importance होती है एहमियत होती है प्राथमिक्ता होती है आदमी की जो अच्छा importance होती है तो सवाल में साफ साफ कहा गया है कि जो आदमी की importance होती है importance एक इनसान की जो importance होती है वो केवल वो केवल only वो केवल status और money के ओपर depend नहीं करती Only इनके ओपर depend नहीं करती तो सवाल में ये का है कि एक आदमी की जो Importance है वो केवल status और money के ओपर depend नहीं करती ये आपको जानकरी दी गई अब इस जानकरी के आधार पे आप क्या निश्कर्स निकाल सकते हो इस जानकरी के आधार पे आप क्या solution निकाल सकते हो number one the goal of most of people is just to acquire money क्या आपको इस कथन से ये समझमा है कि अधिकतल लोगों का goal target यही रहता है बस पैसा कमाओ ना इस वाली बात से ये वाली बात सिद्ध नहीं होती इस वाली बात से ये वाली बात सिद्ध नहीं होती ठीक है ये solution नहीं है क्या इस बात का ये solution है कि दुनिया के अधिकतल लोग पैसा कमाना चाहते हैं पैसे के पीछे भाग रहना दूसरा there are some factor other मतलब यहाँ पर कुछ और factor भी होते हैं status और money को छोड़के तो जो इनसान की importance को बताते हैं एकदम सही बात है इस वाली बात से यही पता चल ला है क्योंकि इसने कहा कि एक आदमी की importance केवल status और पैसे से पता नहीं चलती तो इसका मतलब यहाँ पे कुछ और factor भी है some factor other some factors other than status and money which contribute to the importance of a person एकदम सही बात है इस वाली बात से यह वाली बात समझ में आती है तो answer होगा c only conclusion second follow answer यह होगा ना only conclusion second follow हाँ जी clear है सभी को हाँ तो सभी बच्चों को clear है तो answer क्या होगा बच्चा only conclusion second follow अगला सवाल तो बच्चा यह होते है कथन निष्कर्स आपको कथन को ध्यान से पढ़ना है द्यान उसका अंसर देना है अगला सवाल अगला सवाल क्या है बच्चा जल्दी से देखते हैं ये है अरे ये तो बच्चों वाला सवाल है कोडिंग डिकोडिंग का बस कोडिंग डिकोडिंग को थोड़ा अलग तरीके से दे दिया गया है आप से कोड पूछा गया है किसका abundance a b u n d a n c e इसका आप से कोड पूछा गया है a b u n d a n c e अब आपको यहाँ पर कोड दे रखे हैं इना certain code language u is written as a तो u की जगा आप लिख दोगे a क्योंकि नोंने कहा है कि u is written as a फिर का a as g तो a की जगे क्या लिख दोगे g तो a की जगे g a की जगे g ठीक है उसके बाद भाइया d की जगे लिखना है i तो d की जगे लिख दोगे i n की जगे क्या लिखना है t तो n का है n की जगे क्या आजाएगा T, उसके बाद B की जगह लिखना है R, तो B की जगह लिख दोगे R, ठीक है, अब उसके बाद E की जगह लिखना है D, तो E की जगह आपने लिखना D और C C की जगे आपको लिखना U तो भाई यह हो गया आपका अंसर G-R-A-T किसके अंदर है G-R-A-T इसमें नहीं है इसमें आ रहा है G-R-A-T इसमें भी आ रहा है और इसमें भी आ रहा है G-R-A-T T के बाद आएगा I-G तो I-G इसमें तो नहीं है हर लेटर का filesąda आपको देखके छापना है और चुछ नहीं करना अगला सवाल अगला सवाल बच्छा फिर से य contributes का है ते यह वाला सवाल भी कोणिंग डिकोणिंग का है ठीक है तो जल्ली से करो सभी बच्छों को होता है आपको मुझसे पहले करना है mountain mountain का code क्या दिया है mountain का code दिया है 4 6 3 5 2 1 9 5 ये कैसे आया ये कैसे आया अगर बच्चा देखो इसकी rank होती है 13 तो अगर मैं इसको single digit में बदल दूं किस में बदल दूं बच्चा इसकी होती है 15 पांच और एक 6 इसकी होती है 21 तो दो और एक तीन 14 चौदा चार और एक पांच इसकी होती है 20 तो जीरो प्लस दो दो वन की वन नाइन की नाइन 14 चार और एक पांच यानि हमने हर लेटर की रेंग को single digit में बदल दिया ठीक है अब आपसे code पुछा गया है universe का किसका universe तो इसकी होती है 21 यानि 3 इसकी 14 यानि 5 इसकी 9 तो 9 ही आ जाएगा 22 तो दो और दो चार पांच की जगा पांच 18 यानि 8 और एक 9 उननिस 9 और एक 10 नो और एक 10 लेकिन 10 को फिर से single जैसे ह आया 19 इनको एड़ करोगे 10 आ रहा है लेकिन हम फिर से इसको एड़ करेंगे तो वन आएगा वन ठीक है पांच की जगा पांच तो आपका अंसर हुआ 3594535935945915 यानि D option is the right answer समझ गई तो D option is the right answer अगला सवाल अगला सवाल बच्चा इसको कहते हैं सिलॉलिजम का question यह ब सारे के सारे जो पर्स हैं पर्स सारे के सारे पर्स क्या है बच्चा कॉइन है कॉइन उसका अल कॉइन हार रुपीज सारे के सारे कॉइन क्या है बच्चा रुपीज है रुपीज ओके रुपीज उसका ओल रुपीज आर पिंक ओके सारे रुपीज क्या है पिंक हमें तो पर्स किसके अंदर है Pink के अनदर यानि all पर्स are pink क्या है ट्रू published बार पिर कोई में देखो यह पिंक है और पिंक का कुछ इससा कॉइन है यह पिंक्र ये इतना बड़ा पिंक का कुछ सकन्स पुइंए बड़ यह कहे और यूंक्त यह नहीं है CD, उसके बाए, all rupees are purse वही आप फिर से देखो, यह rupees है यह क्या है, rupees और rupees का कुछ हिस्सा purse है, rupees का some part, कुछ हिस्सा purse है, लेकिन यह कह रहा, all all के बारे में जानकारी नहीं, CD फिर का, all coin are pink बिल्कुँ सही बात है, यह coin है यह coin है, और सारे के सारे coin क्या है, pink हैं तो वह यह answer आएगा, first and fourth are true, first and fourth, तो only conclusion first and fourth follow तो यानि, a option is the right answer, a option, तो बच्चा, a option is the right answer, clear है सभी को तो वह यह इस वाले question का answer आगया, आपका, a option is the right answer, ठीक है, चलो हाँ जी समझ गए, a option is the right answer अगला सवाल, अगला सवाल क्या कहता है बच्चा, यह फिर से आपका coding decoding का question आया, देखो बच्चा दियान एक ना, आपके paper में coding decoding का question पका आएगा, coding decoding का question पका आएगा, analogy का question पका आएगा, different find करो, यानि odd one out का question पका आएगा, number series का question question पक्का आएगा यह 4-5 chapter ऐसे जिनका question पक्का आएगा ठीक है आपके 10 से 11 question आते हैं 10 या 11 question आएँगे और जो मैंने chapter के नाम लिए ना 5-6 chapter इनके question तो पक्का आते हैं ठीक है अब अच्छा coding decoding का document document का code क्या दिया है आपको d o c u m e n t आपको मुझसे पहले solve करना है मुझसे पहले solve करो document का code दिया है F R G U M W Q H क्या किया है इनों ने अगर बच्चा मैं गौर फर्माओं तो ये तो सीधे सीधे लिखा है U और ये लिखा है M सीधे सीधे लिखा हुआ है तो इसमें इसमें कुछ ना कुछ गडबर करी गई है देखो गडबर नजर आ गई यहां से ऐसे करके देखो सब के अंदर plus 3 हो रहा है चार और तीन साथ तीन और तीन छे पंदर और तीन अठारा लेटर की रेंक याद होनी चीए अगर आपको लेटर की रेंक याद है तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी वैसी यहां भी देखो पांच और तीन आठ बीस और तीन तेईस चौदा और तीन सत्रा तो सब के अंदर क्या हो रहा प्लस 3 तो आप से कोड पूछा है यह अब जो भी लिखाया वह यहा तो सी और ए तो अपनी जगा पर आएंगे सी और ए अब यहां पर अठारा और तीन एक्किस अठारा तीन एक्किस सोला और तीन उननिस और पांच और तीन आठ यू एच यू एच एस यहां भी नौ और तीन बारा पांच और तीन आठ बाइस और तीन पच्चेस तो यह आपका आंसर आना चाहे तो यू एच सी एल व इस question में क्या कहा जा रहा है दिहान से देखते हैं बच्चा इस question में कहरा है यह फिर से यह analogi का question है समानताएं ले इन्हों ने कहा यह जो word दी है pleasure pleasure का मतलब आपको दी है joy pleasure का मतलब एक तैसे तो आप से पूछा तो यहाँ पर आप से पूछा यह diligent किस से relate करेगा अब आपको पहले पता हो नच यह diligent का मतलब क्या होता है diligent का मतलब होता है जैसे कोई आदमी अपना काम कर रहा है बहुत ही निश्टा के साथ अपना काम करता है बहुत carefully बहुत ध्यान पूर्वक अपना काम करता है dedication के साथ अपना काम करता है तो उसी को कहते है diligent जैसे अगर आप अपनी पढ़ाई पढ़ाई आपका एक काम है अगर आप अपने पढ़ाई को बहुत dedication के साथ कहते हो करते हो अगर आप अपनी पढ़ाई को बहुत ज़्यादा dedication के साथ carefully करते हो तो हम कहेंगे diligent अब diligent का similar word क्या होगा महंती तो जिस प्रकार pleasure का similar word क्या है joy उसी प्रकार diligent का meaning मैंने आपको बताया बहुत carefully काम करना accuracy के साथ काम करना ठीक है तो बहुत diligent का similar word होगा महंती तो यानि be option is the right answer ठीक है चलो अगला सवाल अगला सवाल बच्चा यह missing number का जल्दी से दिमाग लगाएं देखते हैं आप पहले दिमाग लगाते हो यह हमें आप पहले दिमाग लगाते हो यह हमें क्या हो रहा है इस question में बच्चा देखो अगर आप ध्यान से देखो अगर मैं इन दोनों को multiply कर लूँ इन दोनों को क्या कर लूँ बच्चा multiply कर लूँ multiply और इसमें से घटा दूँ तो ध्यान से देखना मैंने क्या करना है मना करना है 97 हमको दे रखा है 97 दे रखा है 97 इन दोनों को multiple करके इसमें से घटा दू 765 42 घटा दूं तो यहां आएगा 5 और यहां आएगा 55 आ गया तो सेम काम इसमें करके देखो जल्दी से इन दोनों को multiply करो और 73 मैंसे घटा दो तो 73 मैंसे क्या घटाऊंगा 970 63 तो बहिए कितना आ रहा है तो यहां से मुझे माइनस क्या करना होगा 48 लाना है तो 48 लाना है तो इसमें से माइनस क्या करना होगा क्या multiply करूं बज्या जल्दी से बताओ हाजी बच्चा पाटी जल्दी से बताएंगे क्या माइनस करूं सॉरी क्या multiply करो क्या multiply करो मेरे दोस्त 48 लाना है तू चलो बच्चा कहता है तू को try करते हैं अभी confirmation नहीं देंगे यहां पे लिखा हमने तू अगर तू को लिखते हैं तो 8 दूनी कितना हो जाता है बच्चा 8 दूनी होता है 16 अगर यहां में से 6 गया तो चौदा में से जब 6 जाता है तो 8 आएगा 5 सही है एकदम सही है तो यहां पर क्या आएगा टू यानि a option अगला सवाल अगला सवाल करते हैं बच्चा देखो बच्चा आप डिफेंस में आते हों मेरी तो मैंने आपको यह कोशन कराया था को लॉजिकल सीक्वेंस के लॉजिकल सीक्वेंस में अरेंज करना है तो बच्चा देखो लॉजिकल सीक्वेंस तब अरेंज करोगे जब आपको नॉलिज होगी जब आपको क्या होगी बच्चा नॉलिज होगी नॉलिज ह आपको इंडिया के मैप की knowledge नहीं होगी तब तक आप नहीं कर सकते तो चलो इस question को मैं बता देता हूं तो इन्होंने कहा arrange in a clockwise manner starting from north of north on India map तो इंडिया के map पर सबसे ज्यादा north में कौण पाया जाता है लड़ाग तो नमबर वन पर आएगा लद्दाक ठीक है नमबर वन तो वन पर ये भी है ये भी है अब लद्दाक के बाद अगर मैं अब नौर्थ साइड से क्लॉक वाइज मूव करूं नौर्थ साइड से कैसे मूव करूं क्लॉक वाइज जैसे ये नौर्थ होता है तो नौर्थ से अगर म clock north पर क्या हुआ लगदाग अब clockwise move करूँगा मैप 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 मैं जो इंडिया का मैप है तो उसके बाद आएगा बच्छा उडीसा लगदाग के बाद क्या आता चाहिए उडीसा तो लगदाग के लगदाग लगदाग के बाद उडीसा उडीसा के बाद पॉंडीचैरी फिर आता है गोवा फिर आता है पंजा तो बच्छा यहां पे आपको मैप की नौलिज होनी चाहिए ठीक है अगला सवाल अगला सवाल ओहो यह भी खतरनाक जब जब तक आपको यहां पर मीनिंग नहीं पताओगा आप नहीं कर पाओगे यहां पे जैसा रिलेशन इन दोनों के बीच में है वैसा यहां पर फाइंड करना है तो पहले यह बताओ यह गालोप होर्स यानि सरपट गोड़ा इसका मतलब क्या है जब गोड़ा बहुत तेज है तो उसको कहते है सरपट तो जब भोड़ा बहुत तेज दोरता है स सरपट को आइध मैं तो वह यहां पे सरपट का जो मतलब होता है द्यान लखना सर सरपट किसको बोलते हैं जब घोड़ा काफी जोस की एक नव फास्टेस्ट स्पीड जो होती है उसको हम कहते हैं भाईया सरपट सरपट घोड़ा तो ऐसा इन कौन सिमिलर है हाथी ना पक्ची कंगारू ना रन सेर ना क्या आएगा एक ऑप्शन स्केमपर माउस जब माउस की एक मेकेनिकल पोजिशन होती है जब वह बहुत तेजी से दोड़ता है उसको कहते हैं स्केमपल तो बच्छा यहां पर इसकेमपर क्या होता है माउस की एक कैट दोड़ता है तो वह सरपट माना जाता है सरपट दोड़ रहा है ठीक है तो माउस का क्या होता है जब माउस बहुत तेज दोड़ता है तो उसको हम कहते हैं स्केमपर तो यह बात ध्यान रखना चलो अगला सवाल अगला सवाल बच्छा जी क्या कह रहा है अगला सवाल कह र दिखाई देगा दो आपका इस प्रकार दिखाई देगा दो अरे सीधा ही बना दिया मैंने दो आपका किस प्रकार दिखाई देगा बच्चा जी दो आपका इस प्रकार दिखाई देगा दो ठीक है दो आपका इस प्रकार दिखाई देगा फिर वन तो वन दिखाई देगा ऐ से करके तो यह देखो यह किस के अंदर है no a2 एसे आना चाहीए क्या इसके अंदर एंदर यह ऑप्षिं गलत यह बी गलत आपका b option right answer है क्योंकि इस के अंदर मैश कर रहा देखो a2 की position देखो two की position यह तो सीधे सीधे गलत हो गए थे हो गए थे अब जैसे यहां भी डवलू हुए है यहां भी डवलू है लेकिन यह two सीधा है तो यह गलत हो गया इसमें two की position match कर रही है यानि be option is the right answer अगला सवाल अगला सवाल ओहो फिर से बच्छा यह knowledge का मतलब क्या होता है different तो बच्छा आपको बताना यहां पर different कौन सा है stable अब यह stable क्या होता है डैन क्या होता है यह इगलू क्या होता है कोट क्या होता बच्छा टाइप है तो यहां इस्टेवल किसको कहते हैं जहां गुरो को रखा जाता है दैन किसको कहते हैं दैन किसको कहते हैं बच्चा दैन कहते हैं जहां पे जंगली जानवर को रखा जाता है वाइल्ड अनिमल इगलू कहते हैं जहां पे स्नो को रखा जाता है स्नो को लेकिन कोट क बोलते हैं तो यहां किसी को रखा नहीं जाता तो इन में से इंसान का बनाया हुआ है ठीक है चलो अगला बच्च यह आपकी alphabate series जल्दी से इस question को देखेंगे alphabate series को तो यहां पर अगर आप देखो फर्स्ट लेटर को चेक करो first letter सभी का first letter सबसे पहले first letter देखो 4 और 2 6 6 और 2 8 8 2 10 10 12 12 12 14 14 पर आता एन तो यह तो answer नहीं हो सकता एन इसमें सम्में है वह यहां पर है 26 26 26 21 यानि माइनस का 5 21 से 16 माइनस का 5 16 से 11 माइनस का 5 11 से 6 माइनस का 5 जब 6 में से 5 घटा होगे तो क्या बचेगा एक यानि ए एन ए तो यह भी गलत तो एन एन दोनों में अब बचा चेक करो एक यह एक एक से 4 यानि प्लस 3 चार से 7 यानि प्लस 3 तो इस बार बच्चा क्या हो रहा है प्लस 3 हो रहा है इस बार सभी में प्लस 3 इसकी 1 इसकी 4 प्लस 3 चार से 7 प्लस 3 साथ से 10 प्लस 3 10 से 13 प्लस 3 13 और 3 16 यानि P तो यानि D option is the right answer तो अगर हम बात करें जैसे D, Z, A है तो इसमें क्या हो रहा था बच्चा प्लस 2 प्लस 2 चल ला था इसमें भईया आपका चल ला था माइनस का 5 और इसमें चल रहा था प्लस का 3 समझ गए माइनस का 5 चल ला था और यहाँ पर प्लस का 3 चल ला है ठीक है अगला सवाल देखते हैं बच्चा अगला सवाल क्या कहते हैं इन में आपको फिर से different बताना है बता बच्चा different चुनना है जिस बच्चे को square cube यादे हो जट से कर देगा क्योंकि बच्चा देखो 13 का square क्या होता है नाना ये तो नहीं हो रहा 13, square नहीं हो चाहँ यहाँ पे 13 से 182 बच्चा देखो, यहाँ पे आपको tables अच्छे से याद होनी चाहिए, क्या याद होना चाहिए tables, अब जिस बच्चे को table याद है, वो बच्चा इसको जट से कर देगा ठीक है, बच्चर्थ यह है कि यहाँ पे बच्चा जी, आपको table याद होनी चाहिए, tables अब देखो, यहाँ पे क्या logic चलग रहा है अगर बच्चा यहाँ पे देखें 13 का square होता 169, लेकिन अगर मैं इस option को देखूं कि 13 में मैं 14 का गुणा कर दूँ 13 into 14, तो यहाँ आ रहा है 182, यहाँ पे बच्चा 23 में किसका गुणा कर दूँ, 24 का 23 में जब 24 का गुणा करूँगा तो बच्चा आएगा 500 बामन तो 13 में 14 का गिया, 23 में 24 का किया, अब बच्चा 25 में किसका करूँगा, 26 का 25 में जब 26 का गुणा करूँगा तो क्या आएगा 650, लेकिन यहाँ बच्चा उल्टा हो रहा है क्योंकि 18 का स्क्वाइट 324 होता है, तो बच्चा यहाँ अठारा में 17 का गुणा करूँगा, तो 306 तो यहाँ पे देखो, 13 से बड़ी संख्याती, 13 से 14, 23 से 24, 25 से 26, यह लेकिन 18 से 17, यानि यहाँ पे माइनस हुआ, तो बच्चा यही डिफरेंट हुआ, क्योंकि इन तीनों का लॉजिक सेम आ रहा था, 13 से बड़ी संख्या 23 से बड़ी संख्या, 25 से बड़ी संख्या, यह 18 से छोटी हो गई क्या रहेगा बच्चा, हूमवर्क रहेगा, हूमवर्क, आज की क्लास का हूमवर्क रहेगा यह, ठीक है, अगला कोशन, क्योंकि यह थोड़ा, जब तक आपको इन शब्दों की नॉलिज नहीं होगी न जब तक आप इस कोशन को नहीं कर पाओगे तो अराम से इस question को घर बैठ के solve करना अगला सवाल अब अगला सवाल देखते हैं बच्चा यहाँ पर मगर मच साप analogy का question फिर से है एक और मगर मच और साप ये दोनों reptile होते है मगर मच और साप दोनों क्या है reptile है तो iguana ये भी reptile है तो इसके साथ क्या जाएगा गिर्गिट तो यहाँ पर answer क्या आएगा गिर्गिट क्योंकि mandak तो reptile नहीं है starfish reptile नहीं है और ये तोड भी reptile नहीं है तो बच्चा मगर मच क्या है reptile साप भी क्या है reptile जो रेंगते हैं iguana भी क्या है reptile तो यहां भी रेप्टाइल आना चाहिए ना तो मेंडग रेप्टाइल नहीं है स्टारफिस रेप्टाइल नहीं है तोड भी रेप्टाइल नहीं है कौन रेप्टाइल है गिरगेट तो यानि गिरगेट इस दा राइट आंसर अगला बच्चा यह है बच्चा डारेक्शन का question यह किसका question है बच्चा direction का अगर आपको याद होगा direction का question मैंने आपको ऐसे question class में कराये थे अब इन्होंने कहा रोहन is facing towards west यानि रोहन का चेहरा किदर है west की तरफ है ठीक है फिर वह turn करेगा clockwise anti clockwise मैंने कहा था clockwise को एक जगा जोड़ लेना तो यह 45 degree clockwise यानि 45 degree क्या हुआ clockwise और turn 180 degree anti-clockwise तो anti-clockwise क्या हो गया बच्चा 180 degree ठीक है यह हुआ अब पूचा कि उसका चेहरा किधर है facing now अब उसका चेहरा किधर है तो बच्चा मैंने आपको बताया था इसको आपस में minus कर लोगी anti-clockwise और clockwise को आपस में minus कर लोगी तो बच्छा यहां पर कितना आने वाला है तो 10 में से 5 गया 5 और यह आ जाएगा 135 ठीक है अब 135 किदर गूमू जिसकी संख्या बड़ी है बड़ी संख्या किसकी है anti-clockwise यानि anti-clockwise आपको 135 डिगरी घूमना है anti-clockwise तो anti-clockwise ऐसे होगा तो यहां तक 90 अब है और 45-135 यानि चेहरा आ गया इस डारेक्शन में और यह जो डारेक्शन होती है इसको हम कहते हैं साउथ इस्ट क्या कहते हैं साउथ इस्ट यानि जो आपका आनसर आना चीए वो तो साउथ इस्ट आना चीए ऐसा तो दिया ही नहीं है रोहन इस फेसिंग टूवर्स वेस्ट थरं 45 डिगरी क्लॉक वाईस अगे डूब यह अच्छा यहां पर हमने एक चीज़ नोट नहीं करी 40 डिगरी क्लॉक वाईस अगें क्लॉक वाईस and then turn तो 45 degree clockwise दो बार घुमा है, कितनी बार घुमा है बच्चा दो बार दो बार घुमा है यहाँ पर यह हमने नोट नहीं किया धंक से ठीक है, भाई यह दो बार घुमा है 45 degree 45 degree clockwise, again clockwise तो भाई यह 180 में से अब कितना घटाओगे 90, कितना घटाओगे 90 संख्या किसकी बढ़ी है, entry clockwise तो हम किदर घुम जाएंगे अंटी clockwise तो भाई यह ऐसे केस में आँसर क्या आएगा, जब एंटी clockwise गूमेंगे यानि यह इधर की तरफ होगा यानि यह इधर की तरफ आ जाएगा यानि South तो यहाँ फेस किदर आ गया अगला सवाल देखेंगे बच्चा जल्दी से अगला कोशन अब बच्चा अब मैं आपको पहले कराता हूं यह वाला कोशन इसको जल्दी से देखें सभी बच्चे और बताएं इस कोशन का आंसर क्या होगा अब जिस बच्चे को स्कॉयर याद है वो जट से कर देगा जिसको स्क्वाइर क्या होता है 289, 34 का आदा करो, 17, 17 का स्क्वाइर 289, 16 का आदा किता होता है 8, 8 का स्क्वाइर 64, भया 18 का आदा क्या होता 9, 9 का स्क्वाइर 81, 26 का आदा होता 13, 13 का स्क्वाइर होगा 169, यह यहां सही नहीं दिया, तो यही हुआ बच्चा आपका डिफरेंट, तो तो बच्चा देखो आपका homework वाला question रहे गया क्योंकि समय हो गया होली है स्वाद लेना होली के ठीक है मजे लेना रंग लगाना ठीक है और लेकिन अपनी सेहत का ध्यान एकना क्योंकि आपका exam है 8-10 दिन बाद ठीक है बच्चा तो warriors आपका homework रहे गया homework वाला question चलो वह कोई आतनी होली के बाद करा दिए तो आज का homework था आपका यह वेंड डाइग्राम का question इसका answer आपको देना है offline comment करके और देखो मैंना आपका question तो लगाया था लेकिन बच्चा थोड़ा सा काम है हमको भी जाना ही है तो यह आपका question तो था मेरे पास आज मैं इसको करा था इसका answer मैं आपको बता देता हूं 27 इसका answer क्या है 27 लेकिन explain करूंगा next class पर ठीके बच्चा तो आज की class में इतना ही करेंगे वारियर सभी को जैहिन सभी को happy only और ध्यान से खेलना थैंक्यू